नमस्कार, इंडिया न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ आकांक्षा राजपूत। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से करते हैं, क्योंकि आज उत्तराखंड को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह एक बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। I M A Dehradun में बनने वाली दो टनल का वर्चुअल शिलान्यास रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की तरफ से किया जाएगा। शिलान्यास में सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत भी मौजूद रहेंगे। दोपहर करीब साढ़े तीन बजे शिलान्यास करेंगे। एक टनल जाने और दूसरे आने के लिए होगी। पैंतालीस करोड़ रुपए में ये दोनों टनल बनकर तैयार होगी। इस वक्त की हम बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज बड़ी सौगात देने जा रहे हैं उत्तराखंड को और इस दौरान सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत भी मौजूद रहने वाले हैं। दोपहर करीब साढ़े तीन बजे का वक्त रखा गया है जब शिलान्यास किया जाएगा। पैंतालीस करोड़ रुपए में ये दोनों टनल तैयार होंगे। इस वक्त की ये बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज बड़ी सौगात देंगे उत्तराखंड वासियों को। दो टनल का वर्चुअल शिलान्यास किया जाएगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की तरफ से शिलान्यास में सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत भी मौजूद रहेंगे। दोपहर करीब साढ़े तीन बजे वक्त रखा गया है जब शिलान्यास किया जाएगा। उत्तराखंड में पिछले एक सप्ताह से प्रतिदिन मिलने वाले कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। आपको ये बता दें कि एक हजार से कम है जो लगातार संक्रमित सामने आ रहे हैं, जबकि ठीक होने वाले मरीजों की संख्या संक्रमितों से ज्यादा है। बीते चौबीस घंटे में प्रदेश में आठ कोरोना मरीजों की मौत हुई है और सात सौ चौसठ संक्रमित मिले हैं। वहीं आठ सौ तेरह मरीजों को स्वस्थ होने के बाद घर भेजा गया है। देहरादून जिलों में सबसे ज्यादा दो सौ इकतालीस कोरोना मरीज मिले हैं। हरिद्वार में एक सौ उनतालीस, पौड़ी में नब्बे, उधम सिंह नगर में नवासी, नैनीताल में पचास, उत्तरकाशी में छत्तीस, टिहरी, चमोली और चंपावत में पच्चीस पच्चीस, रुद्रप्रयाग में सोलह, पिथौरागढ़ में ग्यारह, अल्मोड़ा में नौ और बागेश्वर जिले में आठ कोरोना मरीज मिले हैं। और प्रदेश में कुल पांच सौ चौहत्तर मरीजों की मौत कोरोना की वजह से अभी तक हो चुकी है, लेकिन इजाफा संक्रमितों की संख्या में लगातार उत्तराखंड के अंदर भी हो रहा है। लगातार कोरोना का कहर जो उत्तराखंड में भी जारी है, संक्रमितों का ग्राफ लगातार बढ़ता हुआ पिछले चौबीस घंटे में सात सौ चौसठ नए संक्रमित सामने आए हैं उत्तराखंड से और आठ सौ तेरह मरीज ठीक होकर घर भी लौट चुके हैं। उधर उधम सिंह नगर के गदरपुर में चेयरमैन और वार्ड नंबर पांच के सभासद का किसी बात को लेकर विवाद हो गया। बात इतनी बढ़ गई कि दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ थाने में तहरीर दे दी। पुलिस ने दोनों की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज करते हुए जांच शुरू कर दी है। दरअसल सभासद परमजीत सिंह पम्मा ने थाने में दी तहरीर में आरोप लगाया कि पालिका अध्यक्ष गुलाम गौस ने उन पर जान से मारने की नीयत से रिवॉल्वर तान दी, जिसमें वो जान बचाकर थाने पहुंचे और पुलिस को सूचना दी। सूचना पर थाना अध्यक्ष अरविंद चौधरी पुलिस टीम के साथ नगर पालिका कार्यालय पहुंचे और पालिका में लगे कैमरों की फुटेज देखने का प्रयास किया। फुटेज ना निकल पाने के चलते पुलिस ने दी डी वी आर में डी वी आर को कब्जे में भी ले ली है।
उधर उधम सिंह नगर के दिनेशपुर क्षेत्र के अमृत नगर की रहने वाली एक नाबालिग किशोरी ने पंखे से लटककर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस ने शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। बताया जा रहा है कि नौवीं क्लास में पढ़ने वाली मृतका के पिता ने उसे फैंसी कपड़े पहनकर घूमने को लेकर डांट दिया था, जिससे कि नाराज किशोरी ने अपनी चुन्नी से कमरे में पंखे के कुंडे से लटककर आत्महत्या कर ली। बहुत देर तक दरवाजा खटखटाने के बाद जब किशोरी बाहर नहीं आई तो उसकी मां ने खिड़की से झांक कर देखा, पुष्पा का शव पंखे से लटक रहा था। तो आपको बता दें कि ये पिता से नाराज थी जिसने आत्महत्या की है। फैंसी कपड़े पहनने के लिए पिता ने मना किया तो उससे नाराज इस किशोरी ने आत्महत्या कर ली। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर पर्यटन विभाग द्वारा वेबिनार के माध्यम से आयोजित कार्यक्रम में वो शामिल हुए और कहा कि उत्तराखंड में पर्यटन तेजी से बढ़ा है। राज्य में धार्मिक और अन्य पर्यटन गतिविधियों को बढ़ावा दिया जा रहा है। कोविड के कारण पर्यटन गतिविधियों में जरूर कमी आई है, लेकिन स्थिति सामान्य होने पर पर्यटन की स्थिति में तेजी से सुधार भी होगा। उन्होंने कहा कि राज्य में हर जनपद में थीम आधारित पर्यटन स्थल विकसित किए जा रहे हैं। उत्तराखंड में पर्यटन एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें रोजगार की बहुत संभावनाएं हैं। दरअसल विश्व पर्यटन दिवस पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया था और उसी दौरान सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत भी वेबिनार के जरिए कार्यक्रम में शामिल भी हुए। उत्तराखंड में पर्यटन तेजी से बढ़ा है, ये सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत की तरफ से कहा गया। उधर पूर्व सी एम हरीश रावत की मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई जा रही हैं। अधिवक्ता अरुण भदौरिया ने लीगल नोटिस उन्हें भेजा है। स्कैप चैनल शासनादेश को लेकर हरीश रावत को नोटिस भेजा गया है। पूर्व मंत्रिमंडल सहित हर की पैड़ी आकर माफी मांगे हरीश रावत, ये उन्होंने कहा। तीर्थ पुरोहितों से माफी मांगने मांगने की मांग उन्होंने की। हर की पौड़ी पर गंगा की धारा को घोषित किया था स्कैप चैनल और उन्होंने सात दिन में माफी मांगने के लिए ये दायर भी किया है। हर की पैड़ी पर माफी मांगने के लिए उन्होंने कहा है। सात दिन में माफी ना मांगने पर उन्होंने चेतावनी भी दी है। लगातार पूर्व सी एम हरीश रावत की मुश्किलें बढ़ती हुई और ऐसे में तीर्थ पुरोहितों से माफी मांगने की मांग यहां पर की गई है। अधिवक्ता अरुण भदौरिया की तरफ से लीगल नोटिस उन्होंने भेजा है। स्कैप चैनल शासनादेश को लेकर हरीश रावत को यह नोटिस भेजा गया है। उधर उमा भारती कोरोना संक्रमित पाई गई हैं। बद्रीनाथ केदारनाथ धाम से लौटी थी उमा भारती। उमा भारती ने ऋषिकेश में अपना कोरोना टेस्ट भी कराया था। हरिद्वार के वंदे मातरम आश्रम में उमा भारती फिलहाल क्वारंटीन में है। राज्य मंत्री धन सिंह रावत के संपर्क में भी आई थी उमा भारती। कई पुजारियों और अधिकारियों के संपर्क में भी रही हैं उमा भारती। अधिकारियों पुजारियों से उन्होंने कोरोना टेस्ट कराने की अपील भी की है। हालांकि लगातार जिस तरह से उनके रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उसके बाद वो क्वारंटीन में है, लेकिन उन्होंने अपील की है जो भी उनके संपर्क में आए हैं वो खुद का कोरोना टेस्ट जरूर करा लें। फिलहाल बद्रीनाथ केदारनाथ धाम से वो लौटी थी और अभी क्वारंटीन में है।
उधर कोटद्वार में हरक सिंह रावत के लिए हवन किया गया है। कोरोना संक्रमित है दरअसल वन मंत्री हरक सिंह रावत हवन कर जल्द स्वस्थ होने की कामना भी की गई है। विश्वकर्मा उत्थान समिति ने हवन करवाया है। हवन में बीजेपी कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। विश्वकर्मा मंदिर में यह हवन का आयोजन किया गया था। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इस हवन के जरिए तमाम यहां पर कार्यकर्ताओं की तरफ से उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की गई है। विश्वकर्मा उत्थान समिति ने यह हवन का आयोजन कराया था, जिसमें बीजेपी कार्यकर्ता भी मौजूद रहे और मंत्री हरक सिंह के जल्द स्वस्थ होने की कामना हवन के जरिए की। तो आपको ये बता दें कि कोरोना संक्रमित है वन मंत्री हरक सिंह रावत और हवन की जगह माफ कीजिए हवन के माध्यम से जल्द उनके स्वस्थ होने की कामना बीजेपी कार्यकर्ताओं की तरफ से की गई है। देश की आजादी के महानायक स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के त्याग बलिदान को याद करते हुए कांग्रेस सेवा दल के द्वारा प्रत्येक महीने के अंतिम अंतिम को ध्वज वंदन कर राष्ट्रीय ध्वज को सलामी दी जाती है। इसी क्रम में पूर्व राज्य मंत्री जसवीर राणा के नेतृत्व में कांग्रेस सेवा दल के कार्यकर्ताओं ने बद्रीनाथ रोड स्थित कार्यालय में एकत्र होकर ध्वज वंदन कार्यक्रम का आयोजन किया। ध्वज वंदन का उद्देश्य आम नागरिक और नई पीढ़ी को देश की आजादी में स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के त्याग और बलिदान के बारे में जानकारी देना है। इस मौके पर पूर्व राज्य मंत्री जसवीर राणा ने बताया कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के बदौलत देश आजाद हुआ। स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के त्याग बलिदान और वीरगाथा को कांग्रेस सेवा दल जन तक पहुंचाएगा।
कांग्रेस सेवा दल द्वारा संपूर्ण भारत में प्रत्येक माह के अंतिम रविवार को ध्वजवंदन का कार्यक्रम किया जाता है, जिसके माध्यम से जो हमारे देश की आज़ादी का जो इतिहास है उसे आम जनता को तक पहुंचाने का कार्यक्रम किया जाता है। हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने देश को आज़ादी दिलाने के लिए जिस प्रकार तिरंगे झंडे के नीचे अपनी प्राणों की आहुति दी और इस देश को आज़ाद किया, उनकी वीर गाथा को जन जन तक पहुंचाने के लिए इस प्रकार के कार्यक्रम किए जाते हैं।
भारतीय जन नाट्य संघ इप्टा के तत्वावधान में शहर के पिक्चर पैलेस चौक पर शहीद आजम भगत सिंह का एक सौ तेरहवां जन्म दिवस मनाया गया। इस मौके पर मौजूद लोगों ने भगत सिंह जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और देश की आजादी में उनके योगदान को याद किया। साथ ही इप्टा की ओर से जनगीत भी गाए गए। मसूरी भगत सिंह चौक पर भगत सिंह की एक सौ तेरहवीं जयंती पर इप्टा की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें शहर के विभिन्न संगठनों के जनप्रतिनिधियों ने भाग लेकर भगत सिंह की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उनको श्रद्धांजलि दी। वक्ताओं ने शहीद भगत सिंह के द्वारा देश की आजादी में दिए गए योगदान और उनके द्वारा समाज में फैली विषमता को समाप्त करने और समाजवाद लाने के सपने को साकार करने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि समय समय पर अपने शहीदों को याद करते रहना चाहिए और इस प्रकार के कार्यक्रम होने चाहिए, जिससे आने वाली पीढ़ी को देश की आजादी में शहीदों के योगदान का एहसास हो सके।
शहीद आजम भगत सिंह जी का एक सौ तेरहवां जन्मदिन यहाँ बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जा मना रहे हैं। आज के दिन शहीद भगत सिंह एक अवतार के रूप में इस, इस धरती पर पैदा हुए, जिन्होंने बड़े जोश और खरोश के साथ छोटी उम्र में ही फांसी के फंदे को चूम लिया। इस देश की आज़ादी को दिलाने के लिए उस उस जमाने में गोरों से आज़ादी इस हिंदुस्तान को दिलाने के लिए शहीद आजम भगत सिंह कुर्बान हो गए। फांसी के शहीद आजम भगत।
रुड़की की सिविल सिविल लाइन कोतवाली पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। कोतवाली पुलिस ने सती मोहल्ले में गोदाम में छापे मारकर बड़े जानवरों के मांस में गौमांस मिलाकर बेचने वाले चार तस्कर कसाईयों को गिरफ्तार किया है। इतना ही नहीं, पुलिस ने गोदाम से ढाई सौ किलो गोमांस और कटान के उपकरण भी बरामद किए हैं। पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। अब पुलिस इन्हें जेल भेजने की तैयारी कर रही है। आपको बता दें कि अकरम कुरैशी की रुड़की के सती मोहल्ले में बड़े जानवरों की मीट की दुकान है, जो सहारनपुर से बड़े जानवरों का मांस मंगाता है और अपने गोदाम में गोकशी कर गोमांस को बड़े जानवरों के मांस में मिलाकर बेचता है। तो आप तस्वीरों में देखिए, इन चार तस्करों को पुलिस ने फिलहाल गिरफ्तार कर लिया है। छापेमारी में भारी मात्रा में मांस भी बरामद पुलिस ने किया है।
पुलिस को काफ़ी दिनों से सूचना मिल रही थी कि इमली रोड स्थित कुछ कसाईयों द्वारा गोमांस बेचा जा रहा है और अवैध तरीके से स्लॉटिंग की जा रही है। मुखबिर की सूचना पर कल देर रात इमली रोड से ही अभियुक्त अकरम कुरैशी उर्फ छोटा, समीर, सलमान और मनब्बर उर्फ मनु को गोकशी के उपकरण और करीब तीन कुंटल गोमांस के गिरफ्तार किया गया है। मौके पर ही पशु चिकित्सक को बुला करके सैंपल ले लिया गया था और अभियुक्तों को गिरफ्तार कर आज माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया जा रहा है। पुलिस को काफ़ी दिनों से सूचना मिल रही थी कि इमली रोड स्थित कुछ कसाईयों द्वारा गोमांस बेचा जा रहा है और अवैध तरीके से स्लॉटिंग की जा रही है।
उधर रुड़की में वन विभाग के जाल में फंस गया है गुलदार। कई दिनों से वन विभाग को गुलदार की तलाश थी। गुलदार ने कई लोगों को अपना शिकार भी बनाया था। गुलदार के पकड़े जाने से लोगों ने राहत की सांस ली है। भगवानपुर क्षेत्र के शहीदपुर गांव का ये मामला बताया जा रहा है। दरअसल कई दिनों से वन विभाग को गुलदार की तलाश थी, लेकिन आखिरकार वन विभाग के जाल में अब गुलदार फंस ही गया है। लोगों में गुलदार की वजह से दहशत का माहौल था, लेकिन अब लोगों ने राहत की सांस ली है।
उधर ऋषिकेश में गंगा में नहाते वक्त हादसा हो गया। पैर फिसलने से एक युवक डूब गया। एस डी आर एफ और प्रशासन उसका रेस्क्यू भी किया। ब्रह्मापुरी क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें उस वक्त की जब गंगा में नहाते वक्त ये हादसा हुआ है और एस डी आर एफ और प्रशासन की मदद से उसका रेस्क्यू किया गया। पैर फिसलने से दरअसल ये युवक डूब गया था और एस डी आर एफ और प्रशासन की तरफ से इसका रेस्क्यू किया गया। उधम सिंह नगर जिले में कोरोना काल में मत्स्य विभाग की हिलावाली के चलते सत्रह मछली पालकों ने साठ क्विंटल से ज्यादा प्रतिबंधित प्रजाति की मछली पाल ली है। इतना ही नहीं, सेहत के लिए नुकसानदेह मानी जाने वाली मछली को बाजार में बेचा भी गया। जबकि एक साल पहले कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय थाई मांगुर के पालन और खरीद फरोख्त में प्रतिबंध लग चुका है। प्रतिबंधित मछली की प्रजाति के बच्चे मछली पालकों तक कहां से पहुंचे, इसको लेकर अधिकारी परेशान हैं। अब विभाग की ओर से सत्रह मछली पालकों को नोटिस भी थमा दिए गए हैं। काशीपुर, जसपुर, महुआ खेड़ागंज में अफ्रीकी मांगुर मछली का पालन बंद नहीं किया गया है। मछली पर पाबंदी के पीछे वजह पर्यावरण के साथ ही इसका इंसानी सेहत के लिए खतरनाक होना था, लेकिन कोरोना काल में मछली पालकों ने थाई मांगुर मछली को पाल लिया। उधर काशीपुर में विद्युत चोरी के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। विद्युत चोरी के मामले लगातार प्रकाश में आने पर एस पी विजिलेंस हरवंश सिंह के नेतृत्व में टीम ने छापेमारी अभियान चलाते हुए पौष मोहल्लों में गहन जांच पड़ताल की। उन्होंने अधिशासी अभियंता विजय सकारिया, एस डी ओ ग्रामीण शैलेंद्र सिंह सैनी, जे ई दीपक शर्मा और राजेश बिष्ट के साथ ही एस आई दीपक जोशी के नेतृत्व में पर्याप्त पुलिस बल लेकर आवास विकास क्षेत्र में चेकिंग अभियान चलाया। एस पी विजिलेंस के नेतृत्व में विद्युत विभाग की टीम ने आवास विकास में आवासों से लेकर बड़े प्रतिष्ठानों के मीटर कनेक्शन और विद्युत चोरी से संबंधित सभी बारीकियों की गहनता से जांच भी की। अधिशासी अभियंता विजय सकारिया ने बताया कि अभियान लगातार जारी रहेगा।
चोरी से संबंधित जितने हैं उनके कनेक्शन की चेकिंग की गई और इसमें अभी तक जो है लगभग सोलह एफ I R सोलह केसेस जो मिले हैं जिनमें कार्रवाई अभी एफ I R कार्रवाई की जा रही है। देखिए, इसमें हम लगातार हम इसमें कार्रवाई कर रहे हैं, लगातार चेकिंग समय समय पर की जा रही है विजिलेंस के द्वारा भी, और हमारे क्षेत्रीय स्तर पर हम एस डी ओ और जे ई अपने स्तर पर भी चेकिंग करके उनकी एफ I R दर्ज की जाती है जो विद्युत चोरी में संलिप्त पाए जाते हैं। और इसमें काफ़ी हद तक अंकुश भी लगा है, लेकिन क्योंकि स्टाफ की भी काफ़ी कमी है और ये सब चीज़ें भी ध्यान में रखते हुए उसके पश्चात भी हमने काफ़ी इसमें कार्य करते हुए इसमें एक सकारात्मक जो।
उत्तराखंड में राजस्व विभाग में अपने कारनामों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहा है। कभी राजस्व विभाग के कर्मचारी फर्जी प्रमाण पत्र बनाने तो कभी प्रमाण पत्र बनाने के नाम पर अवैध तरीके से पैसा लेने को लेकर अक्सर विवादों में रहते हैं। लेकिन इस बार तो राजस्व विभाग में एक बड़ा गड़बड़ झाला सामने आया है। रुड़की के एक सामाजिक कार्यकर्ता प्रदीप त्यागी का कहना है कि राजस्व विभाग में मिलीभगत कर अधिकारियों ने दो हजार ग्यारह में पहले विभाग में तैनात सीजनल अमीनों को बिना नियमावली के मानक पूरे किए बिना नियमित कर दिया है। इतना ही नहीं, विभाग ने करीब चार सौ पचास अमीनों और चपरासियों को लाखों रुपए एरियर का लाभ भी दे दिया है। चार सौ पचास से ज्यादा कर्मचारियों को दिया गया है एरियर, लगभग बारह करोड़ रुपए से ज्यादा है, जो कि राजस्व विभाग के लिए एक बड़ी हानि है। इसलिए इस गड़बड़ झाले के लिए जो लोग जिम्मेदार हैं उन लोगों की एक उच्च स्तरीय जांच भी होनी चाहिए। इतना ही नहीं, इन लोगों के खिलाफ राज्य सरकार को कड़े कदम उठाते हुए सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। एक अक्टूबर से स्टेडियम खोले जाने की मांग को लेकर काशीपुर में खिलाड़ियों और कोच ने मिलकर प्रदर्शन किया है। इसके बाद सभी एकत्र होकर उप जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे, जहां प्रदर्शन भी किया गया। इसके बाद उप जिलाधिकारी के माध्यम से उत्तराखंड सरकार के खेल मंत्री के नाम ज्ञापन प्रेषित करते हुए आ, एक अक्टूबर से स्टेडियम खोले जाने की मांग उन्होंने की। खिलाड़ियों ने दो अक्टूबर से स्टेडियम न खोलने पर सड़कों पर उतरने की चेतावनी भी दी। इस दौरान खिलाड़ियों ने कहा कि छह महीने से स्टेडियम बंद पड़ा है, जिससे खिलाड़ियों की प्रैक्टिस नहीं हो पा रही है, जबकि अगले साल ओलंपिक और राष्ट्रीय खेल भी प्रस्तावित है। उन्होंने शीघ्र स्टेडियम खोलने की मांग की है, जिससे खिलाड़ी होने वाले खेलों के लिए तैयारी कर सकें। तो खिलाड़ियों और कोच की तरफ से प्रदर्शन भी किया गया है और ज्ञापन सौंपा गया है। स्टेडियम खोलने की मांग इनकी तरफ से उठाई गई है। उधर बाजपुर की सीता कॉलोनी निवासी दो सगी बहन रेशमा और सितारा का विवाह छह साल पहले एक ही दिन मुरादाबाद यू पी निवासी दो सगे भाई अकरम और जाकिर से हुआ था। दोनों बहनों को उनके पति ने एक ही दिन में तीन तलाक दे दिया है। दोनों बहनों ने पुलिस में तहरीर देकर अपने पति पर आरोप लगाते हुए कहा कि उनके पति शुरू से ही कम दहेज लाने के लिए ताने मारते थे। कुछ दिन पहले दोनों बहनें अपने बच्चों को लेकर मायके आ गई थी, जिसके बाद दोनों के पति अपने ससुराल आए और दोनों बहनों से मारपीट करने लगे। वहीं गुस्से में दोनों के पतियों ने दोनों बहनों को तीन तलाक दे दिया। इस दौरान रेशमा का पति उसकी दो वर्षीय पुत्री को भी जबरन अपने साथ ले गया। वहीं बाजपुर के मुटिया निवासी फरजाना ने अपने पति पर मोटरसाइकिल न मिलने पर तीन तलाक देने का आरोप लगाया है। मामले में सी ओ दीपशिखा अग्रवाल से बात की गई तो उन्होंने कहा कि पुलिस को तीन तलाक से संबंधित तीन तहरीर मिली है, जिसकी जांच की जा रही है और आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा।
हमारे पास तीन तलाक को लेके यहाँ पे तीन तहरीर प्राप्त हुई हैं। इन तहरीर में दो बहनें हैं, दो तहरीरों में दो बहनें हैं जिनके जिनके पति द्वारा उनको दहेज इत्यादि के लिए तलाक की बात कही गई है। इन तहरीरों को जांच तलब किया गया है। जांच के उपरांत इनमें अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। देखिए, इससे पहले भी एक मामला आया था, उसमें हमारे द्वारा मुकदमा पंजीकृत किया गया था और आगे की कार्रवाई की गई थी। इसमें भी जांच करके आगे जो भी जैसा रहेगा उसमें कर, कार्रवाई की जाएगी।
उत्तराखंड में अब जल्द ही रोपवे के जरिए पर्यटकों का सफर आसान होने जा रहा है। प्रदेश के पर्यटन को नए आयाम देने के लिए मसूरी देहरादून पुरोकुल रोपवे की योजनाओं पर काम किया जा रहा है। देहरादून से मसूरी आने वाले पर्यटकों को जाम के झंझट से निजात दिलाने के लिए देहरादून मसूरी पुरोकुल रोपवे का निर्माण जल्द शुरू होने जा रहा है।
उत्तराखंड पर्यटन सचिव दिलीप जावलकर द्वारा संबंधित अधिकारियों और पी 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 डेवलपर के साथ मसूरी शिफनकोट का निरीक्षण भी किया गया। दिलीप जावलकर ने बताया, पर्यटन विभाग द्वारा पी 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 मोड पर मसूरी पुरुकुल रोपवे का निर्माण कराया जा रहा है। मसूरी पुरुकुल रोपवे सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है। पौड़ी को पर्यटन के क्षेत्र में विकसित करने के लिए जिला प्रशासन की ओर से नवंबर में एडवेंचर एक्टिविटी फेस्टिवल का आयोजन किया जाना है, जिसके लिए ट्रायल भी शुरू कर दिए गए हैं। जिलाधिकारी पौड़ी ने बताया कि साहसिक खेलों को बढ़ावा देने और पर्यटन की गतिविधियों को बढ़ाने के लिए पौड़ी में अपना एयर स्ट्रिप तैयार कर लिया गया है, जिसकी शुरुआत के लिए कुछ दिनों तक ट्रायल चलेंगे। जिलाधिकारी पौड़ी धीराज सिंह गर्ब्याल ने बताया कि एडवेंचर इवेंट में देश के कोने कोने से लगभग सौ से ज्यादा पैराग्लाइडर्स इसमें हिस्सा लेंगे, जिससे हिमाचल के बिलिंग और पिथौरागढ़ के पैराग्लाइडिंग के क्षेत्र में हुए विकास जैसे ही पौड़ी को भी अलग पहचान मिल पाएगी। तो आपको बता दें, दरअसल जिला प्रशासन ने एयरस्ट्रिप तैयार कर लिया है। पौड़ी को पर्यटन में विकसित करने की कवायद शुरू हो चुकी है। फेस्टिवल के लिए ट्रायल भी शुरू कर दिया गया है। पौड़ी को पर्यटन में विकसित करने की एक कवायद जो शुरू कर ली गई है। दरअसल नवंबर में एडवेंचर एक्टिविटी फेस्टिवल का आयोजन इसी को देखते हुए किया जाएगा। फेस्टिवल के लिए ट्रायल भी शुरू हो चुका है। तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। जिला प्रशासन ने इसके लिए एयर स्ट्रिप तैयार किया है और पूरी कोशिश पौड़ी को पर्यटन में विकसित करने की, और इसी कड़ी में फेस्टिवल के लिए ये ट्रायल भी शुरू किया गया है, जिसको देखते हुए जिला प्रशासन ने एयर स्ट्रिप तैयार किया है। उधर गोरखपुर में सी एम योगी आदित्यनाथ ने इको टूरिज्म पर एक डॉक्यूमेंट्री का लोकार्पण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि यू पी न केवल जनसंख्या के मामले में देश का सबसे बड़ा राज्य है, बल्कि पर्यटन के लिहाज से भी यहां बहुत संभावना है। रिपोर्ट देखिए।
गुरु गोरक्षनाथ की पावन भूमि गोरखपुर आने वाले दिनों में इको टूरिज्म के क्षेत्र में देश के नक्शे पर दिखेगी। सी एम योगी ने इको टूरिज्म पर एक डॉक्यूमेंट्री का लोकार्पण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि यू पी न केवल जनसंख्या के मामले में देश का सबसे बड़ा राज्य है, मेरा मानना है कि पर्यटन के लिहाज से भी ये बेहद संभावना वाली जगह है। यहाँ केवल धार्मिक ही नहीं बल्कि इको टूरिज्म को भी बहुत बढ़ावा दिया जा रहा है।
मुझे प्रसन्नता है कि आज गोरखपुर में वन विभाग के द्वारा इको टूरिज्म को लेकर के एक डॉक्यूमेंट्री भी जारी की गई है। अगर हम उत्तर प्रदेश के अंदर देखें तो बहुत सारे ऐसे स्पॉट हैं जो इको टूरिज्म की दृष्टि से डेवलप किए जा सकते हैं।
गोरखपुर वन विभाग की तरफ से आठ मिनट की एक शॉर्ट फिल्म बनाई गई है, जिसमें टूरिज्म के क्षेत्र में शहर के कई हिस्सों को दर्शाया गया है। फिल्म में गोरखपुर के कुसुमी जंगल, बुढ़िया माई स्थान, शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान, रामगढ़ झील, प्रगापुर ताल और लेहड़ा देवी मंदिर समेत प्रदेश सरकार की भविष्य की योजनाओं का भी जिक्र किया गया है।
ये हमें प्रकृति के नज़दीक तो ले ही जाता है, लेकिन रोजगार की भी ढेर सारी संभावनाओं को आगे बढ़ाता है। और इसीलिए इस बार का थीम भी टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट के साथ जोड़ा गया है। मुझे विश्वास है कि आज विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर गोरखपुर और पूरे प्रदेश के अंदर ग्रामीण क्षेत्र में पर्यटन की इन अनंत संभावनाओं को आगे बढ़ाने की दृष्टि से और इसके माध्यम से रोजगार उपलब्ध कराने और आदरणीय प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर भारत के अभियान को आगे बढ़ाने की दृष्टि से यहाँ पर आज गोरखपुर के वन विभाग के द्वारा जो ये डॉक्यूमेंट्री प्रस्तुत की गई है, एक सराहनीय पहल है।
देश में उत्तर प्रदेश सरकार की कुछ महत्वाकांक्षी योजनाओं पर तेजी से काम हो रहा है। ये फिल्म वन विभाग गोरखपुर द्वारा किए जा रहे बेहतरीन काम को भी लोगों तक पहुंचाने का काम करेगी। गोरखपुर से सुशील कुमार, इंडिया न्यूज।
उधर उत्तर प्रदेश की जिन आठ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं, उन सभी जगह पर बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। अभी ना तो तारीखों का ऐलान हुआ है और ना ही कैंडिडेट का, लेकिन फिर भी बीजेपी सरकार के कई मंत्री, सी एम और पार्टी के पदाधिकारी लगातार दौरे और मीटिंग शुरू हो गए हैं। यहां तक कि चुनाव वाले जिलों में धड़ाधड़ योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया जा रहा है। हालांकि दूसरी पार्टियों की कोई खास तैयारी अभी तक देखने को नहीं मिल रही है।
वैसे तो दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में सी एम योगी आदित्यनाथ का चेहरा सामने नहीं था और दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव भी पी एम नरेंद्र मोदी के चेहरे पर लड़ा गया। दो हज़ार उन्नीस में भी विधानसभा उपचुनाव हुए थे, लेकिन तब भी पार्टी का कद सी एम के चेहरे पर भारी था।
दूसरी तरफ उनके शासनकाल में बीजेपी गोरखपुर और फूलपुर सीट पर हार गई थी। ऐसा पहली बार है जब पीएम मोदी के चेहरे के बिना चुनाव होने जा रहे हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ किसी भी सूरत में ये नहीं चाहेंगे कि जो सीटें बीजेपी के पास थीं उनमें कोई कमी आए। यदि एक सीट भी पार्टी ने गंवाई तो विपक्षियों के लिए सरकार के प्रति जनता की नाराजगी का बड़ा मुद्दा खड़ा होना आसान हो जाएगा। जिन आठ सीटों पर उपचुनाव होने हैं उनमें से छह बीजेपी और दो सपा के पास है और विपक्ष अभी से यह कहना शुरू कर दिया है कि बीजेपी के हालात ऐसे हैं कि कमान खुद सीएम को संभालनी पड़ रही है। अगर सरकार ने काम किया है तो ऐसे हालात क्यों हैं? सुनिए सपा और कांग्रेस के प्रवक्ता का क्या कुछ कहना है।
दो हज़ार सत्रह में भारतीय जनता पार्टी ने जो उत्तर प्रदेश की जनता के साथ वादा किया था उसमें एक भी पूरा नहीं किया। बेरोजगारी चरम सीमा पे है, अपराध बढ़ा हुआ है, कोरोना काल से लोगों की मौतें हो रही हैं, महंगाई तेजी में है, यहाँ पे किसान आत्महत्या कर रहा है। तो आपने क्या किया यहाँ पे? और जो झूठे वादे आपने जनता के साथ किए थे, जनता बाई इलेक्शन में आपको बताएगी कि झूठे वादे की सजा क्या होती है। जनता की ताकत है, जनता आने वाले बाई इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी को ऐसा करारा तमाचा मारेगी कि भारतीय जनता पार्टी की समझ में आ जाएगा कि जो जनता के साथ धोखा करता है उसको क्या सजा मिलती है।
सत्तारूढ़ पार्टी के मुखिया को, मुख्यमंत्री को उतरना पड़ जाए तो अपने आप सरकार के इकबाल के खात्मे की स्थिति पता चल जाती है। आदरणीय योगी जी को अगर उपचुनाव में उतरना पड़ रहा है तो इसका मतलब उनके तीन साल के विकास कार्यों का मतलब शून्य है, कानून व्यवस्था जंगल राज है, तभी उनके माथे पर चिंता की लकीरें हैं और तभी वो उपचुनाव में स्वयं कमान लेकर के उतरे हैं। अगर उन्होंने काम किया होता तो लखनऊ बैठ करके कहते कि हमारे काम पर जनता वोट दे।
जिन आठ सीटों पर उपचुनाव होने हैं वे सीटें हैं रामपुर की स्वार, कानपुर की घाटमपुर, जौनपुर की मल्हानी, उन्नाव की बांगरमऊ, देवरिया, फिरोजाबाद की टुंडला और बुलंदशहर। इधर बीजेपी नेता अशोक पांडे की माने तो पार्टी किसी भी चुनाव को हल्के में नहीं लेती है। पार्टी सदैव सेवा कार्य पर विश्वास करती है। उपचुनाव की अहमियत इससे भी समझिए कि आठ सीटों पर होने वाले उपचुनाव में सीएम खुद योगी आदित्यनाथ सभी जिलों का दौरा करेंगे।
जनता पार्टी चुनाव के लिए सदैव तैयार रहती है, क्योंकि उसको अलग से तैयारी करने की जरूरत नहीं है। जनता का लोकतंत्र का चुनाव है, जनता के द्वारा है, हम जनता के बीच में रहते हैं।
भारतीय जनता पार्टी ने तीन अहम लोगों को हर सीट पर उपचुनाव के लिए लगाया है। हर सीट के लिए दो लोगों को प्रभारी बनाया गया है। इनमें से एक सरकार के मंत्री तो दूसरे संगठन के पदाधिकारी। हर जिले का एक प्रभारी मंत्री अलग से है। ऐसे में हर सीट पर तीन लोगों को जिम्मेदारी दी गई है। अब देखना होगा उपचुनाव में कमल वाली पार्टी क्या कमाल करती है या फिर पिछले उपचुनाव की तरह विपक्ष बाजी मार लेगा। लखनऊ से विजय मिश्र की report, India News, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए अब बने रहिए।